राम राम दोस्तों मैं सन्नी शर्मा आपका होस्ट आप देख रहे हैं मेरा चैनल फार्मिंग फॉर न्यू जनरेशन आज फिर में एक और नया वीडियो लेके आया रहा हूं जो हमारे गाउं के पास का है मतलब मेरे गाउं से 30 किलोमेटर दूर पे है और वो है बीड यहां पर काफी जादा गाड़ी स्केट दो रही थी हमने अपनी गाड़ी आगे पास कर दिया इसके बाद हमें थोड़ा पैदल चलना पड़ेगा और आपको बरफ दिखाते हैं यह देखिए पूरे के पूरे उसमें बरफ है और बरफ भी गिर रही है हलकी हलकी यह देखि यह देखो अभी बच्चे भी आम मस्तरी करेंगे और बच्चे बनाएंगे यह बच्चे वह बनाएंगे क्या बोलते हैं क्या बनतायार सुमित क्या Banta Bear Coman nah karim can क्यों कि बच्चो की हालत-पतली वालि अगले आदे घंटे के अंदर आदे घंटे के अंदर 15 मिनट गभाद यह हमारा चोटे बलड़का है आर्ष आर्ष कुछ बोलना चाहेंगे मैं मैंने सारे गोले बनाऊंगा तो ना उसकी बोटी बनाने के लिए उपाई सारा समा ले लेगी जैसे उसके आंक और हाथ और तरफ भी ले लेगी और मैं तब तक ना इन स्नो से अपने में पाद यह देखो बरफ के स्नों बेदिकर फोट आपको यहां पर मेरे इसके उपर भी दिख रहे होंगे देखिए थोड़े थोड़े यह देखिए यह देखिए लाइव पर बहुत दीरी दीरी ओ धीमी दीवी दिख रही है जो आपको ऐसे करें पता नीच लेगा कि कैसी है पर य देखिए यह घर रही है थोड़ी देर के बाद ही देखो मतलब बहुती मजा आ रहा है एकदम बशक लाइब गिरते हुए और आप आहां जा रहे हो बापस भी जाना है घर कहां जा रहे हो यह पतर है यहीं पर अट बश्च बंच वजरे शाम के ऑपड़ी और लो ब्लें आ निह देखो यह देखो यह देखो यह देखो यह वधिये गिर्टील लाइब मैं मैं ने पहली बार सबस्क्राइब गर्टी गिर्ती वह बहुत जोड जोड देखिए किया धा आप कान जा रहे हैं भाई बाईजाब यह पूर पूरा यह देखो क्या मोचम है क्या मज़ा रहा है एक दम देखो क्लीटन बर्फ है देखो बिलकुल एक दम अभी देखिए थोड़ी देर में देखे बर्फ के फोय वी गिर रहे है देखो जाल दुबा आई चिंगो कि अगर अगर स्वादी पड़ेगा